दोस्तों, aaj ki video में सीखेंगे groww application में अगर आपने indicator लगा लिया है, उसे हटाना है, हटाना आपको नहीं आता तो कैसे हटाओगे। सीखने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जहां उसके लिए मैं अपने मोबाइल में groww application को ओपन करूंगा। groww application जहां पे मैंने ओपन कर लिया है, ये है groww application का होम पेज। यहाँ मैं बैंक निफ्टी पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे ये वाले आइकन पे क्लिक करता हूँ। यहाँ मैंने एक indicator अप्लाई किया हुआ है, जहाँ आप देख सकते हैं कि ये कैंडल दिखाई दे रहे हैं, उसके साथ एक लाइन दिखाई दे रही है, जहाँ पे ग्रीन है, जहाँ पे रेड है। ये है सुपर ट्रेंड indicator की लाइन। अब इसको हटाना कैसे है? हटाने के लिए यहाँ जो indicator की लाइन है इस पे मैं टच करूँगा। टच करने के बाद जहाँ ऊपर देखिए सुपर लिखा हुआ आ रहा है, इसका नेम है सुपर ट्रेंड। यहाँ इसके सामने यहाँ तीन डॉट हैं, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पे देखिए रिमूव लिखा हुआ आ रहा है। मैंने रिमूव पे क्लिक किया तो वो सुपर ट्रेंड की लाइन हट चुकी है। इस तरह से आप किसी भी indicator को हटा सकते हैं।